हुआ है हम लोग एक्टी पड़ते हैं तो उस पर आज हम सीट नंबर सेविंग परागर के नंबर 27 लेकिने से पहले हम आपको एक आवश्चक सुचना दे रहे हैं आपने जो एक्जाम दे रहे हैं उस एक्जाम के अंतरगत हमने आप से कुछ आप रह दिया था हमने कहाता दो मैने की फीज आप जमा कर दीजिए स्कूल में और अपना एक एंडमेट कार टाइब का ले जाएए सिलिप और वो कॉंपी पर लगानी हैं आप लोग कता ही नहीं सुनना ही है वो सकता है आप जब पीस तारिफ को कॉंपी जमा हो तब आप भीड़त इखटी करक यहां चाहिए जैसा कि हमेशा होता है एक्जांप सुनू होते हैं एक्जांप लेने के लिए आप ऑफ इस में लाइन लगा देते हैं पपे पर सुनू हो जाता है ध्यार नहीं देते इस चीज को तो हमने आपसे का आए कितना ही स्मूथ ली तरीका है आप किसी भी समय आई गवे नो वजी से वारे वजी तक सर्जी मिलेंगे उनको फिर जमा कर दो ले लो ने चले जाओ और कि पॉंपी पे जमा तेना और हां पे 31 तारी को हमें जमा कर देना अगर वो आपका अड़ुट का नहीं लगा तो हम किसी भी कीमत में आपकी कॉंपी नहीं जमा करेंगी और जमा करवी दी धोके में तो हम कॉंपी चेक नहीं करेंगी जब कॉंपी चेक नहीं होगी तो आपका नाम वहाँ से खारिज रहीगा नाम ही नहीं होगा तो आप क्या सबुक्त है आपका यानि कि आप इस परिच्छा में जुड़े हैं तो आपको काम यह करना है दो महिने की फीस जमा करनी है और अपना एडमिट कार ले जाना है बिल्कुल सरल तरीका है और कुछ नहीं है आने वाले सब्सक्राइब में इस्कूल बुलेगा बुलने जा रहा है तो आप इस्कूल बुलेगा तब भी आपको फीस जमा करने पड़ेगी कि नहीं करने पड़ेगी तब भी जमा करने पड़ेगी फीस और फीस जमा करेगी तब आपके एचाम देगी तो क्योना अपना इस उतली तरीका बना थोड़ा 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 करके चलते रहें YEiHe तो चले आज में आखको इसमें को विंग तरहें को ही और एक नंवर है जैसे आपेक मगान नंबर होता है जूसरे का मगान का मपर्तीसरे का मगान का था जैसे कि सँ और या जाए और बिलू मिलखा है अब पैकेट की कोड़ नमब आगिया तू, एकी फाइब, सिर्की एट, एकी ग्री, एकी सेब्ल और एकी सिक्स, अब एकी वन, एकी जिरो, एकी नाइब, एकी सेब्ल यह दिन नमबर प्लेट नमबरों से यह सब जो बनाया गया है प्लेट, पैकेट और ग्लू को मिलाकर प्लेट बयार गया है, तो जरा इसका कोड़ नमबर क्या है, एक अब आपको बता दे हो नई चीछ, अगर आपको मालीजिए इसमें ए नहीं मिला, तो एलफा मिट के कोड़ को आप यूज करेंगे, एलफा मिट का कोड़ क्या था, जो तो ए से लेकर जड़ तक चलते हैं, जिसमें ए की वेल्यू वन है, अगर हम सीरियल से चल लाए हैं, ए बी सीरी, तो ए की वेल्यू वन रहीगी, तो हम वन का यूज करेंगे, तो मीन्स आपके कोड़ नमबर भी याद रखने पढ़ेंगे, क्योंकि जड़ की वेल्यू 26 है, क्योंकि 26 हमारे बढ़ होते हैं, एसे लेकर जड़ तक तो उसमें वेल्यू 3 देट है, ऐसे बी की वेल्यू 2 है, तो बाईगी 25 है, सी की 3 है, तो एक्स की 24 है, तो यह याद रखना है, तब ही ये कोडिंग सिस्टम कर सकते हैं, लेकिन यहाद दिया है, जैसे बी की वेल्यू दिया है, तो जुदिक तो, एल दर्लास दो, एल जिडो है, जिडो लगागो, एकिटी 5 है, फाइव लगागो, टी, टी की 6 है, और एकिटी 7 है, जब हो एकिञावी 7 है, एकिञावी 7, तो प्लेट का वोड़ा को मानुपड गया, बी सजाग पांसो छेयाता है, ऐसे ही अग कहता है यलो से, यलो is called green, यलो कहता है green से, and green is called red, ऑफ ग्रीन कहता है रेट से, तो देन दा कला औप टर्मिक इच, तो कों सा कलर आपका टर्मिक रहेगा, अब आप जरा धांने तो इसमें तो आपको कुछी नहीं, इसे इस था अब अगला नहीं है, इमें शर्टन पूर्ग का वार्ट is written as B-N-U-E-O, then the same whole number, अब number का आपको बनाना हो, अब जैसे देखो, C-O-B-E-A, ये कवर का बनाना है, तो B-N-U-B-Q, तो फिर नंबर का लिलाना है, अब चेप करो, C से B हुआ, मतलब C बड़ा था, B छोटा था, तो N से छोटा क्या हो जाएगा, N, O-N हुआ, सब्दों को कम होते जाने हैं, तो U का चोटा हो जाएगा, V, अब अब U का, है न, का योगा है ना तो पहते इन हकोँ कि यू एए वे का यू था ना इसकी इंवन देखिए लिया वी का में तो हम इस पहले जोड़ेंगे क्या चीज्क एगी में फैनल म्य्वी कि लिए क fot तो B का A हो जाएगा, अब R का Q है, तो हमारा R का Q है रहे है, अब हम इसमें देजें A, P, L, A, P, Q, किस ऑप्शन में हैं, तो पहरा ऑप्शन में दिया, तो पहली माम दिद्धें, M, P, L, A, P, Q, किसका नमबर नहीं था, तो पूर बाते हैं, आप इसके विकूर नमबर पे चलते चले जाएगे, चौत्या है, इक ए डॉग है, नीन से लॉइं, एक उत्ता, एक सिर बन सकता है, एक में, एक लॉइं, नीन से लियर, एक से हिरन बन सकता है, तो एक लियर मीन से लेविट, एक हिरन घरवोष बन सकता है, तो देन दाकिम, ओफ दर जंगर, अब कि यहां पर कुछ तोड़ा सा पजल्स है, तो पजल्स हम आपको पे लियर करें, जैसे जोग जो है, वो लॉइं से बड़ा है यहां पर, अब जो लॉइं है, वो लॉइं से बड़ा है, वो जो डियर है, वो रेविट से बड़ा है, अब उसके कुछन दिया है, कि देन का किम, ओफ दे जंगर केश है, अब जंगर का सबसे बड़ा र्यक्ती कौन है, जंगर का की, कौन किसको बड़ा, वैसे जंगर का की लॉइं हो लॉइं को आजाता है, लेकिन यहां पर सबसे बड़ा है, आप देख रहा हैं, तो बड़ा जो ए लोईं से बड़ा है तो लोईं दियर से इसका मतलब हुआ और जो रेविट से बड़ा हुआ तो बड़ा में नहीं को ने है तो दोग की कहा तो हम डोग को मात कर देगी ऐसे ही इंगे श्याकार अक्ठ अक्ठ इस रिखिन एक्ठ इस रिखने को लिखाया का अक्ठ अक्ठ इसका एक्ठ बना दिया बी एस यू एल तो हमारा श्याट का पुछा है उसके हो तांके आके monk less फसह बात कें नगरें तो एस के वाद क्या है वे थी एक्ठ ऑऑद आई आई के वाद जे आट के वाद स अर ट के वाद तो इल्टे सन्ट तो बात जे एस यू बी बाला option है तो बी बाले पर हम क्लिक लगा देंगे हम इसके according चलेंगे अगले है if a nose is called head nose क्या कहती है सिर्थ से head is called leg किसे कहता है पैर से leg is called eye leg किसे कहता है आपों से and eye is called और आप किसे कहता है यह पैर भी टक्निक मतलब जो head is called उसको toy नीचे ले पढ़ यह पैर को then we see object भी तो हमने सभी object भी तो हम देख के बताएं कि आप है तो हम toy पे लगा नहीं क्योंकि सबसे नीचे का पड़ जाई basement है body का यह सब body बेका रहा है तो इस तरह से आप पोड़ पोड़ जो करते रहीं और करते रहीं